स्टूडेंट्स, मैथ्स में हमारा chapter number 11 tables and shares हम कर रहे हैं। इसमें हम कर रहे हैं बच्चों बुक की एक्सरसाइज। आज हम करेंगे पेज नंबर 125 से। सी शेल्स। इसमें क्या बोला गया है? Dhruv live near the sea. He thoughts of making necklace for his three friends. He looked for sea shells the whole day. He collected 112 sea shells by evening. Now he had many different colourful and shiny shells. तो ये ध्रुव हैं, ये जो ध्रुव है ना, अपने थ्री फ्रेंड के लिए शी सेल्स का, यानी कि ये जो सीपियाँ होती हैं उसके नेकलेस बनाना चाहते हैं। तो उसने जो सारी, अ, समुद्र के किनारे उसने ढूंढे शी सेल्स और उसको शाम तक 112 सी शेल्स मिल गए। अब वो क्या, अब वो क्या चाहता है कि वो जो नेकलेस जो बनाए अपने थ्री फ्रेंड्स के लिए, वो एक नेकलेस बनाएगा 28 शेल्स का, यानी कि 28 शेल्स का वो यूज़ करके वो एक नेकलेस बनाएगा। He took 28 shells for one necklace. Basically आपको इसमें ये बताना है बच्चों कि 112 शी सेल्स से 28 शेल्स को यूज़ कर करके कितने नेकलेस बन सकते हैं। आप इसमें देखेंगे कि इसमें रिपीटेड सब्सट्रैक्शन का यूज़ किया गया है। आपको ध्यान से समझना है इसको। आप इसको सिंपल तरीके से डिवाइड करके भी कर सकते हैं, जैसे हम लोगों ने किए हैं क्वेश्चन। आप इसको सिंपल तरीके से इस तरीके से डिवाइड करके भी बता सकते हैं इसका आंसर। लेकिन इसमें क्या बताया गया है, इसको रिपीटेड सब्सट्रैक्ट, सब्सट्रैक्शन का यूज़ करके बताया गया है। देखिए इन्होंने क्या किया, पहला नेकलेस बनाने के लिए 28 शेल्स लिए, तो अब 112 में से 28 शेल्स जब निकल गए, क्योंकि एक नेकलेस हमारा बन गया, तो कितने बचे अब हमारे पास शेल्स, 84 शेल्स अब हमारे पास बचे। Now he was left with 84 shells. Again he took 28 more shells for second necklace. अब 84 शेल्स बचे हैं और 84 शेल्स, शेल्स में से उसने सेकंड नेकलेस बनाने के लिए फिर से 28 शेल्स निकाल लिए। तो अब उसके पास कितने बचेंगे, how many shells are left now, तो अब उसके पास कितने बचेंगे, 56 शेल्स उसके पास बचेंगे। तो आपको यहाँ पे लिखना है 56 शेल्स, 6 शेल्स आपको लिखने हैं। Then he took, then he took shells for the third necklace. अब उसने 56 शेल्स में से थर्ड नेकलेस बनाने के लिए 28 शेल्स और निकाल लिए। तो अब आप इसमें से, अ, 56 में से माइनस करेंगे 28, तब आपका कितना आंसर बचेगा, कितने शेल्स आएंगे बचेंगे अभी, 28 शेल्स। तो 28 शेल्स अब बच गए थर्ड नेकलेस बनाने के बाद। तो 28 शेल्स बने हैं, बचे हैं ना, तो इससे एक और नेकलेस बन सकते हैं, क्योंकि 28 शेल्स का ही बनाना था एक नेकलेस, तो यानी कि 4 नेकलेस इसके बन सकते हैं।
वन हंड्रेड ट्वेल्व शेल्फ का शेल्फ में से ट्वेंटी एट शेल्फ्स का अगर एक नेकलेस बनाएँगे तो फोर नेकलेस हमारे बन जाएँगे। ये इसका आंसर होगा। इसी तरीके का यूज़ करके अब इसमें जो रिपीटेड सब्सट्रैक्शन का यूज़ क्यों किया गया है, इसका आंसर आपको यहाँ मिलेगा। देखिए, Kannu made a necklace of seventy she shells. अब जो कन्नू है उसने ना सेवनटीन she shells का यूज़ करके एक नेकलेस बनाया है। How many such necklace can be made using hundred she shells? तो वो बोल रहे हैं कि अगर सेवनटीन she shells का एक नेकलेस बनाया जाता है तो हंड्रेड she shells में से कितने नेकलेस बनेंगे। अगर आप इसको डिवाइड करेंगे ना, देखिए आप इसको डिवाइड करके देखिए, तो अगर आप इसको डिवाइड करेंगे ना तो आप देखेंगे कि इसमें रिमाइंडर बचेगा। सेवनटीन फाइव ज़ा एट्टी फाइव, तो आपके पास रिमाइंडर कितना बचेगा, फिफ्टीन। अब ये रिमाइंडर बच रहा है, यानी कि इस रिमाइंडर का मतलब क्या है, ये जो रिमाइंडर है, ये जो आपका रिमाइंडर आया है, इसका मतलब ये है कि फिफ्टीन शेल्स बच गए हैं, फिफ्टीन शेल्स बचे हैं और ये क्वोशेंट हमारा कितना आया, फाइव, यानी कि पूरे सेवनटीन शेल्स यूज़ करके फाइव नेकलेस हमारे बने हैं। फाइव नेकलेस बनने के बाद, फाइव नेकलेस बनने के बाद फिफ्टीन शेल्स हमारे पास बचे हैं। ठीक है, इसका मतलब ये है। इसको आप रिपीटेड सब्सट्रैक्शन का यूज़ करके भी कर सकते हैं। जैसे कि हंड्रेड में से अगर एक नेकलेस बनाने के लिए आप सेवनटीन माइनस कर दीजिए, एक नेकलेस बन गया, तो आपका कितना आंसर आएगा, एटी थ्री। फिर एटी थ्री में से एक और नेकलेस बनाने के लिए आप सेवनटीन लीजिए। तो इसी तरीके से आप रिपीटेड तरीके से अगर सेवनटीन को माइनस करते जाएँगे तो एंड में आपके पास कितने शेल्स बचेंगे, फिफ्टीन शेल्स। तो जिनका नेकलेस नहीं बनेगा, क्योंकि नेकलेस तो सेवनटीन का, सेवनटीन शेल्स का बनाना है और सेवनटीन शेल्स का यूज़ करके कितने नेकलेस बनेंगे, फाइव नेकलेस बनेंगे। ठीक है, ये सिंपल तरीका है, रिपीटेड एडिशन के तरीके से भी आप कर सकते हैं या फिर डिवाइड करके भी आप कर सकते हैं। इसी तरीके का क्वेश्चन आपको ये करना है। ये सारे क्वेश्चन आपको खुद से करने हैं, ध्यान से करेंगे। बी में देखिए क्या लिखा हुआ है, one carton can hold eighty five soap bars. तो एक कार्टन में कितने सोप बार्स आ सकते हैं, eighty five. Shelly wants to pay pack three hundred thirty eight soap bar. और जो शैली है वो कितने सोप बार पैक करना चाहती हैं, three hundred thirty eight. How many carton cartons does she need for packing all of them. तो अब उसको कितने कार्टन की रिक्वायरमेंट होगी three hundred thirty eight soap bar को पैक करने के लिए। अब एक, एक कार्टन में कितने एट्टी फाइव ठीक है, एक कार्टन में कितने सोप बार? एट्टी फाइव तो three hundred thirty eight soap bar pack करने के लिए कितने कार्टन्स की ज़रूरत होगी? कितने कार्टन्स की? तो इसको भी आप डिवाइड करके करेंगे, मैं आपको एक क्लू दे देती हूँ। इसमें भी कुछ सोप, इसमें भी रिमाइंडर बचेगा, ठीक है। जो रिमाइंडर आएगा इसका मतलब उतने सोप बार बच गए हैं, और उन सोप बार को भी पैक करने के लिए आप अलग से एक और कार्टन लेंगे, ठीक है। ये आपका होमवर्क है, ये क्वेश्चंस आपको होमवर्क में करने हैं। इसी तरीके से ये क्वेश्चन भी कीजिए, बहुत इजी, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। इसमें क्या बोला गया है, Gangu is making sweets for Eid. जो ये गंगू है ये एक मिठाई बना रहे हैं ईद के लिए। He has made a tray of eighty laddoos. उसने एटी लड्डूज़ की एक ट्रे बनाई है, यानी कि जो इस ट्रे में एटी लड्डूज़ हैं। अब ये साबिया राबिया हैं और ये लड्डू लेने आई हैं और वो कह रही हैं please pack four laddoos in a box. तो वो चाहती हैं कि उनको एक बॉक्स में फोर लड्डू पैक करके ट्वेंटी थ्री स्मॉल बॉक्सेस मिले। उनको एक बॉक्स में कितने? फोर बॉक्स, फोर लड्डू, और फोर लड्डू वाले कितने बॉक्स होने चाहिए? ट्वेंटी थ्री बॉक्स चाहिए। अब क्वेश्चन क्या है, are the sweets in the tray enough to pack twenty three small boxes. अब वो बोल रहे हैं कि जो एटी लड्डू हैं क्या वो इनफ है राबिया के लिए जितना राबिया को चाहिए? अब ये आप बताएंगे, और इसका पता लगाने के लिए आपको पहले क्या पता करना है, ये तो हमें पता है कि इस ट्रे में एटी लड्डू हैं, पर हमें ये नहीं पता अभी कि राबिया को कितने चाहिए। लेकिन हमें ये ज़रूर पता है कि राबिया को कितने लड्डू चाहिए एक बॉक्स में, फोर, और ऐसे कितने बॉक्सेस चाहिए उसको, ट्वेंटी थ्री। तो इसके थ्रू आप पता कर लेंगे कि राबिया को टोटल कितने लड्डू चाहिए। जब आपको पता चल जाएगा कि राबिया को कितने लड्डू चाहिए तब आप उसको इस एट्टी लड्डू से कंपेयर करें कि क्या एट्टी लड्डू उस वो इनफ है राबिया के लिए या नहीं, और अगर नहीं है तो राबिया को और कितने लड्डू चाहिए वो आप यहाँ लिखेंगे। ठीक है, ये आपका होमवर्क है, इसको आपको अपनी कॉपी में करना है। Good luck.